अगर वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें तो चलिए आज का अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं बी ओडी जो की है तो छोटा लेकिन बहुत जादा इंपॉर्टेंट है तो आप लोग ये एक्जाम में जाने से पहले आप लोग ये याद करके जाएगा बी ओडी के बारे में तो बहुत सारे स्टुटेंट्स क्या होत होगे दे क्वैंटिटी ओफ डिजॉल्व ऑक्सिजन रिक्वाइड बाई ये रोबिक बैक्टिरिया फॉर्ट ऑफ ऑफ ऑर्गनिक मैटर विच प्रिजेंट इन दे वार्टर इस नोन अस ब्योडी ब्योडी इस डिरेक्टी प्रोपोजनल तो अमांट अफ ऑर्गनिक मैट इसमें ये बताया जा रहा है कि ब्योडी क्या होता है बालोजिकल ऑक्सिजन डिमांड यानि ऑक्सिजन की डिमांड होना ब्योडी कहलाता है तो इसमें कहा जा रहा है कि जो पानी में और्गनिक मैटर्स होते हैं यानि जो गंदगी होती हैं खर्पतवार होते हैं उनको ऑक Neurovidic bacterias होते हैं वो oxidation की process को करते हैं जिसके लिए उन्हेंれて oxygen की आवशक्ता होती है तो वही oxygen की आवशक्ता यानि जो oxygen की आवशक्ता होती है उसी की quantity को हम लोग कहते हैं biological oxygen जो पानी में घुला हुआ ओक्सिजन होता है उसकी मात्रा को हम लोग कहते हैं BOD इसमें साफ साब लिका है कि the quantity of dissolved oxygen dissolved oxygen मतलब जो पानी में घुला हुआ है पानी में घुले हुए oxygen की मात्रा या quantity required by the aerobic bacteria जो require होती है aerobic bacteria के द्वारा for the oxidation of organic matter organic matter के oxidation के लिए जो require होती है which is present in the water जो organic matter water में present होते हैं उसी को हम लोग कहते हैं BOD simply आपको समझ में आया होगा कि जो water में हमारी oxygen dissolve होती है जो की bacteria के द्वारा requirement होती है उसकी oxygen की जिस dissolve oxygen की bacteria को requirement होती है उसी को हम लोग कहते है biological oxygen demand और जो BOD होता है वो directly proportional होता है amount of organic matter it means जितना ज्यादा पानी में गंदगी होगी उतना ज्यादा BOD बढ़ेगा जैसे कि आप कोई पानी का sample लेते हैं जांच के लिए तो ये देखने के लिए इसकी BOD की मात्रा कितनी है अगर गंदा पानी रहेगा तो आपका जो result आएगा उसमें BOD का जो percentage होगा वो ज्यादा होगा अगर आपका पानी साफ सुथरा है और उसको अगर जांच के लिए आप भेजेंगे यानि उसमें गंदगी नहीं है तो उसमें BOD की मात्रा कम होगी क्योंकि oxygen की मात्रा कम होगी क्योंकि उसको कम oxygen की आवश्यक्ता होगी क्योंकि गंदगी ज्यादा है नहीं तो बैक्टिरिया कहेंगा कि थोड़ा सही oxygen मिल जाता है तो मैं उसमें oxidation की process कर सकता हूं कि गंदगी नहीं है ज्यादा तो आफ लोग को समझ में आए होगा कि वियोडी क्या होता है अब हम लोग देखते हैं significance of body तो आप लोगे paper में आएगा body क्या होता है तो body definition लिखेंगे छोटी सी definition है उसके बाद significance लिख देंगे तो significance of BOD में first point लिखेंगे with the help of BOD value BOD की value की help से we can determine हम पता करते हैं the amount of organic matter present in any water sample हम लोग BOD की मदद से पता करते हैं कि organic matter इसी पानी में कितना organic matter है हमने पता है ना कि directly proportional होता अगर कोई जांच के लिए कोई water का sample हम लोग भेजते हैं उसमें BOD की मात्रा अगर ज़्यादा आ रही है इसका मतलब वो पानी ज़्यादा impure है मिस गंदा है वो अगर BOD की मात्रा कम आ रही है इसका मतलब वो पानी साफ है उसके comparison में तो अगर BOD की मात्रा बढ़ेगी इसका मतलब होता है कि पानी गंदा है यानि पानी जो है वो polluted है BOD की मात्रा कम है यानि जो पानी है वो कम polluted है तो दूसरा है इस गूड टेस्ट फॉर चेकिंग दा और्गनिक पलुशन इन वार्टर बाडी ये तो सिंपल है कि यह अच्छा टेस्ट होता है यानिक अगर और और्गनिक पलुशन इस जो पानी में और्गनिक पलुशन होते हैं तो बहुत सारी औरगनिक चीजिए जैसे हम लोग की जो वेस्ट होते हैं वो हम लोग कीशन की जो वेस्ट होते हैं, चले जाते हैं तो इस तरीके से हम लोग यह भी डिटर्माइन कर सकते हैं कि पल्यूटेट कितना है पानी या उसमें और्ग्निक मैटर कितने हैं बीओडी कि हल्फ से लाहता है यह थापिक क्या होता है उसका significance क्या है तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को like करें and thank you so much for watching this video